Hello good morning everyone. MADHYA PRADESH के DAILY CURRENT AFFAIRS में बात करेंगे आज 30 जुलाई के महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। ये कुछ नोट्स हैं, अगर लेना चाहें आप ले सकते हैं। आपको जेल प्रहरी और अपकमिंग जो एग्जाम्स हैं आपके उनमें काफ़ी काम आएंगे। MP GK के जो रामबाण नोट्स हैं, बहुत सारे प्रश्न जो हैं वो व्यापम रिपीट करता है बार बार, उसी के पर्सपेक्टिव में बनाए गए हैं सारे नोट्स। लेना चाहें जरूर ले लें, आपको बहुत फायदा इनसे मिलेगा। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके इनकी जानकारी भी ले सकते हैं। इसके अलावा हमारा करंट आउटलुक है, बाकी अगला जो महीना है मई और जून का करंट अफेयर ऑलमोस्ट रेडी है, वो जल्द ही आपको मिल जाएगा। ठीक है, जुलाई और अगस्त का भी करंट अफेयर आपको जल्द ही मिलेगा। ठीक है, और इससे इसको अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, एक और चीज़ है, कुछ पुराना कंटेंट है वो भी आप ले सकते हैं। एक और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मुझे ग्रुप पे ऐड करने के लिए प्लीज़ व्हाट्सएप ना करें, क्योंकि टेलीग्राम पे मैं आपको ऐसे एक एक बंदे को ग्रुप में ऐड नहीं कर पाऊंगा। मैंने लिंक दे दी है, आप उस लिंक को फॉलो करिए। लिंक को फॉलो करके आप वहाँ ग्रुप में ऐड हो सकते हैं और ऑनलाइन क्विज कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन आप मुझे प्लीज़ ग्रुप में ऐड होने के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज ना करें, क्योंकि मैं आपको नहीं कर पाऊंगा। मैं कितने लोगों को करूंगा, आप खुद सोचिए। दिन भर में अगर 100 लोगों के ऐसे मैसेज आएंगे तो मैं कितने लोगों को करूंगा। ठीक है, इसलिए प्लीज़ इस प्रकार के मैसेज ना करें। कल दो प्रश्न हमने पूछे थे कि मड़ीखेड़ा बांध किस नदी पर है, तो इसका जो सही आंसर है शिवपुरी में सिंध नदी पर स्थित है। दूसरा प्रश्न था बैजू बावरा की समाधि कहाँ पर है, तो ये अशोकनगर के चंदेरी में स्थित है। मोहित बिसेन ने बहुत अच्छा आंसर किया है। एक रिक्वेस्ट करूंगा सबसे, मैं इनका जो मैसेज होता है उसको पिन कर देता हूं, तो वो आप जरूर पढ़ लिया करें, जो भी मुझे अच्छा मैसेज लगता है। ठीक है, मड़ीखेड़ा बांध जो है वो सिंध नदी पर है, मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले के नरवर में। यहाँ पर नरवर का किला भी है। इसे अटल सागर बांध के नाम से जाना जाता है, जो एक बहुउद्देशीय परियोजना है। अटल सागर या मोहिनी सागर बांध, ध्यान रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1978 में नींव रखी गई थी, जो 2008 में पूर्ण हुआ। परियोजना के द्वारा 60 मेगावाट की बिजली उत्पादित की जाती है। इसकी जो लंबाई है वो 1070 मीटर है, ऊंचाई 62 मीटर है। शिवपुरी के नरवर में 10वीं शताब्दी में निर्मित नरवर का किला भी स्थित है। सिंध नदी की बात करते हैं तो यह विदिशा जिले से, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, विदिशा जिले से इसका उद्गम होता है। 470 किलोमीटर की दूरी तय करके उत्तर प्रदेश में यमुना में जाकर ही मिल जाती है। सहायक नदियों में पार्वती, नन, महुअर, ठीक है, ये आपकी नदियां हैं। बैजू बावरा की बात करते हैं तो समाधि मध्य प्रदेश के चंदेरी में है। 16वीं शताब्दी में पंडित बैजनाथ का जन्म चंदेरी में 1542 में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। ठीक है, इन्हें बैजनाथ प्रसाद या बैजनाथ मिश्र के नाम से जाना जाता था। ठीक है, भारत के श्रेष्ठ ध्रुपद गायक थे, ध्रुपद गायक थे, ध्यान रखिए ध्रुपद गायक थे, तानसेन के समकालीन थे और ग्वालियर के जो राजा मानसिंह थे उनके, आ, उनके दरबार में ये गायक थे। ठीक है, इन्होंने ध्रुपद, मुजरी तोड़ी, मंगल गुजरी आदि नए नए रागों का आविष्कार भी किया है। ठीक है, एक और चीज़ ध्यान रखें, बसंत पंचमी को बैजू बावरा की समाधि पर बैजू बावरा ध्रुपद उत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। इसके अलावा चंदेरी जो है वो मशहूर सिल्क के कपड़ों की वजह से भी जाना जाता है। ठीक है, आज के हमारे दो प्रश्न हैं। आदमगढ़ की पहाड़ियां मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? दूसरा प्रश्न है खरबूजा महल किस जिले में? ये दो प्रश्नों का जवाब आपको देना है। ये कुछ टेस्ट सीरीज हैं MPSI MP कांस्टेबल की, अगर आप लेना चाहें ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर आप इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये और देखिए गाइज, कॉपीराइट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। ये मैं उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जो मेरा कंटेंट उठाते हैं, सीधा कॉपी पेस्ट कर देते हैं। उनको ऐसा लगता है कि ये करंट अफेयर है तो ये सबके लिए, एमपी का करंट अफेयर है तो सबके लिए सेम होगा। ऐसा नहीं है। मैं न्यूज़ से करंट अफेयर बनाता हूँ और अगर आप उसी न्यूज़ को अपने चैनल पे अपने तरीके से पढ़ाते हो तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप बच जाओगे तो आप बिल्कुल भी नहीं बचोगे। एक वीडियो को बनाने में, उसका कंटेंट सर्च करने में मुझे तीन से चार घंटे लग जाते हैं, ठीक है, और आप मेरी मेहनत को उठा के सीधा सीधा अपने चैनल पे कॉपी पेस्ट कर लेते हो। तो मुझे नहीं पता, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले हैं, क्योंकि कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट वालों ने आ, मेरा कंटेंट पूरा छाप दिया, आपको पता होगा, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन इतना ध्यान रखें कि आप चाहे कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले हों, चाहे कोई कॉपीराइट वाले हों, चाहे आप कोई मैगजीन वाले हों, अगर आपने मेरा कंटेंट उठाया, देखिए कुछ करंट अफेयर तो कॉमन होता है, लेकिन कुछ चीज़ें जो मैं सर्च करता हूँ उनको न्यूज़ से करंट अफेयर में बनाता हूँ, तो अगर आप ये चाहो आप मेरी मेहनत उठाओगे और अपना नाम कर लोगे तो मैं आपको कटघरे में ज़रूर खड़ा कर दूंगा। और ये मैं वार्निंग दे रहा हूँ, आप कितने भी बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले हो, कोई भी हो, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है गाइज, एक और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको ऐसा मेरा कोई कंटेंट, कोई सा भी कंटेंट अगर आपको कहीं भी किसी यूट्यूब चैनल पर, किसी मैगजीन में कहीं भी मिलता है, आप मुझे इस मेल आईडी पे उसके बारे में बता सकते हैं या आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे उसके बारे में बता सकते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये आपका भी दायित्व बनता है कि अगर आप चाहें कि इस कंटेंट कंटेंट को इसी तरीके से आगे कंटिन्यू किया जाए तो ये आपका दायित्व बनता है, आपको ऐसा करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, बाकी आपकी मर्जी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न है वो है मध्य प्रदेश टेनिस एसोसिएशन के अध्यक्ष बनाए गए हैं। तो हाल ही में जो मध्य प्रदेश टेनिस एसोसिएशन है उसके अध्यक्ष बनाए गए हैं अनिल महाजन। ठीक है, और इन ये मध्य प्रदेश टेनिस एसोसिएशन की एक वार्षिक साधारण सभा की बैठक हुई है, उसमें आग, आगे आने वाले चार सालों के लिए कार्यकारिणी का गठन किया गया है। चार साल का कार्यकाल इनका होता है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक हुई थी। इसमें अनिल महाजन को अध्यक्ष बनाया गया है मध्य प्रदेश टेनिस एसोसिएशन का, और अनिल धूपर को इसमें सचिव नियुक्त किया गया है। इनकी अगर बात करें, अनिल महाजन पिछले आठ सालों से अध्यक्ष पद पर हैं। इसके अलावा करीब 26 सालों से सचिव पद की ज़िम्मेदारी संभाल रहे थे, ठीक है? इनको अभी हाल में इसका अध्यक्ष बना दिया गया है। गाइस, एक क्विज है हमारा, अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, ये लिंक है, इस लिंक पे जाके डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये लिंक मिल जाएगी। ये मध्य प्रदेश आउटलुक फैंस के नाम से ग्रुप है, करीब 2000 से ज़्यादा लोग इस पर जुड़ सकते हैं, आप ज्वाइन कर कर सकते हैं इसको। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में जो राज्यपाल के विशेष कर्तव्यस्थ कर्तव्यस्थ अधिकारी यानी कि officer on special duty Shri Manohar Lal Dubey का राज्य शासन के द्वारा इस्तीफा स्वीकार कर लिया गया है। इन्होंने इस्तीफा दिया है अभी हाल ही में, ये ध्यान रखें, ओएसडी थे राज्यपाल के। ये भारतीय प्रशासनिक सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी थे। 29 फरवरी को इस पद पर एक वर्ष की संविदा नियुक्ति इनको दी गई थी, लेकिन 27 जुलाई को उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण के चलते कितने जेलों में अस्थायी जेल बनाने के निर्देश जारी कर दिए गए? देखिए, ये जो अस्थायी जेल है कोरोना संक्रमण के चलते मध्य प्रदेश में बनाई जा रही है, क्योंकि अभी कुछ इंदौर या कहीं इस प्रकार का ऐसे कुछ केसेस आए हैं जहां पर कैदी संक्रमित हो गए, तो ऐसी अस्थायी जेल बनाई जा रही है मध्य प्रदेश में। टोटल चौदह गृह मंत्री ने इसके निर्देश अभी हाल ही में जारी करे हैं। नरोत्तम मिश्रा गृह मंत्री हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है, ध्यान रखिए। इसमें इंदौर आपका, ग्वालियर, छिंदवाड़ा, रतलाम, रीवा, शहडोल, सागर, सतना, होशंगाबाद, छतरपुर, बड़वानी, नरसिंहपुर, खंडवा और दतिया, ये टोटल चौदह जिले हैं जहां पर इस प्रकार की अस्थायी जेल जो है वो बनाई जा रही है। देखिए, आपको एक चीज और पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में कुल खुली जेल कितनी है। कुल मध्य प्रदेश में खुली जेल हैं, जेलें हैं छह, पहले पांच थी, अब एक और जेल है जो 2019 में बनाई गई थी। कुल मिला के कितनी हो जाती हैं? कुल मिला के छह खुली जेल मध्य प्रदेश में बन चुकी हैं। चलिए एक चीज कमेंट करके बताइए कि मध्य प्रदेश की जो पहली खुली जेल है वो मध्य प्रदेश के किस जिले में है। देखिए, इसमें होना क्या है एक्चुअल में, जेलों में जो कोरोना संक्रमण प्रसार है उसको रोकने के लिए कैदियों का जो कोरोना टेस्ट करवाया जाएगा, उसके बाद उन्हें जेल जेल के जो बैरक हैं उनमें रखा जाएगा। अगर उनमें कोरोना संक्रमण या कोरोना के लक्षण पाए जाते हैं तो उन्हें पृथक से तैयार की गई अस्थायी जेलों में रखा जाएगा। और इंदौर में जो शासकीय पिछड़ा वर्ग पोस्ट मैट्रिक कन्या छात्रावास है असरावर्द खुर्द में, उसको अस्थायी जेल अभी हाल ही में घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस प्रदेश सरकार ने हाल ही में नर्सरी स्कूल, प्ले स्कूल या किंडर गार्डन चलाने वालों के लिए पंजीयन अनिवार्य कर दिया है? तो ये मध्य प्रदेश सरकार है जिसने नर्सरी स्कूल चलाने वालों के लिए ये पंजीयन अनिवार्य कर दिया गया है। अभी तक बहुत सारे ऐसे स्कूल, प्ले स्कूल थे जो जिन्होंने कोई रजिस्ट्रेशन या पंजीयन नहीं करवाया था। तो शाला पूर्व शिक्षा केंद्र जो है शाला पूर्व शिक्षा केंद्र यानी कि नर्सरी स्कूल, प्ले स्कूल या किंडरगार्टन, ये चलाने वाले जो लोग हैं उनको अब रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। अगर रजिस्ट्रेशन के बिना ये चलाए जाते हैं तो संचालक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। महिला बाल विकास विभाग जो है उसने इसके आदेश अभी हाल ही में जारी किए हुए हैं। इसमें प्राइवेट क्षेत्र में पहले से चल रहे और नवीन केंद्र को शाला पूर्व शिक्षा केंद्रों को विभागीय पोर्टल पर पंजीयन कराना अनिवार्य किया है। देखिए एक चीज ध्यान रखें, भारत का जो केंद्रीय महिला बाल विकास मंत्रालय है उसकी राष्ट्रीय ECCE यानी कि प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा नीति 2013 में बनाई गई थी। अभी आपको पता है अभी हाल ही में भारत की शिक्षा नीति आई है। अभी आई है तो ये सन जरूर याद रख लो कब आई है भारत की शिक्षा नीति, 2020 में आई है। ठीक है, अभी एक, एक ही दो दिन हुए हैं। तो बाल अधिकारों के संरक्षण को सुनिश्चित करने के लिए केंद्रीय महिला बाल विकास मंत्रालय ने ये नीति बनाई थी। इस नीति में तीन से छह वर्ष के जो बच्चे हैं उनको शैक्षणिक आवश्यकताओं एवं इस आयु वर्ग के बच्चों के लिए स्कूल पूर्व शिक्षा के महत्व पर जोर दिया गया है। ठीक है, तो आपको केवल इतना याद रखना है कि नीति आई कब थी एक्चुअल में। अगला प्रश्न है, हाल ही में देश की पहली वर्चुअल कैबिनेट की बैठक किस प्रदेश में संपन्न हुई है? तो ये MADHYA PRADESH में संपन्न हुई है और ये देश की पहली वर्चुअल कैबिनेट अभी हाल ही में जो शिवराज सिंह चौहान है यानी कि MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री, वो भी हॉस्पिटल में ही है, चिरायु हॉस्पिटल में भर्ती, उनको कोरोना हो गया था। तो इनकी अध्यक्षता में JULY दो हज़ार बीस, JULY अट्ठाईस दो हज़ार बीस को देश की पहली वर्चुअल कैबिनेट बैठक शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई है और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसमें मंत्री परिषद की जो बैठक हुई है इसमें विभिन्न मंत्रियों ने विभिन्न स्थानों से भागीदारी भी की है। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट निर्णय लिया गया है। हालाँकि आपको पता है, हम पहले भी बता चुके हैं कि जो चंबल एक्सप्रेस वे है उसका नाम बदलकर चंबल प्रोग्रेस वे इसमें करने का निर्णय लिया गया है। मतलब ये सुन तो काफी दिन से रहे थे, मैं आपको पहले भी बता दिया था मैंने, लेकिन अब ये फाइनल निर्णय, ऑफिशियली निर्णय लिया गया है। ये जो इसके साथ साथ भारतमाला परियोजना के अंतर्गत इसको अब बनाया जाएगा और इसके लिए स्वीकृति भी दे दी गई है। योजना के अंतर्गत MADHYA PRADESH राजस्थान सीमा से मुरैना होते हुए भिंड जिले तक करीब 309 किलोमीटर की फोर लेन ग्रीनफील्ड सड़क के निर्माण को अनुमोदन अभी हाल ही में इस कैबिनेट की बैठक में प्रदान किया गया है। इसके अलावा देखिए एक और चीज़ है, बजट का जो अध्यादेश है वो आया है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो देखिए एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड योजना जो है, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड योजना, ध्यान रखिए इस योजना के अंतर्गत MADHYA PRADESH के लिए वर्ष 2023-24 तक के लिए करीब 7,440 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है।
जिसमें इस वित्तीय वर्ष में 744 करोड़ का प्रावधान इसमें है, 10 परसेंट। ठीक है, तो ये आप ध्यान देख सकते हैं। टोटल जो वित्तीय लक्ष्य है वो 7,440 करोड़ है। इसमें 2020-21 यानी कि जो अभी करंट आपका वित्तीय वर्ष चलेगा उसके लिए 744 करोड़ है, 2021-22 के लिए 2232, 2022-23 के लिए 2232 और 2023-24 के लिए 2232। ठीक है, ये ध्यान रखें, ये पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। तो इसमें देखिए बहुत सारी चीजें हैं। इसके अंतर्गत प्रति प्रकरण 2 करोड़ की क्रेडिट गारंटी दी जाएगी तथा ब्याज में 3% तक की छूट दी जाएगी। इस फंड से प्रदेश में cold storage, warehouse, silo food processing unit, इन सब चीज़ों के बारे में आपको पहले भी बता चुके हैं कि ये क्या होती हैं। E trading platform, ripening chamber, smart agriculture, organic आदान तथा सप्लाई चेन संबंधी अधोसंरचना का निर्माण इसके थ्रू किया जा सकता है। इसके अलावा प्रत्येक विकासखंड को इस वित्तीय वर्ष में दो दो प्रकरणों का लक्ष्य अभी दिया जा रहा है। इसके अलावा कुछ और इसके अंतर्गत निर्णय लिए गए हैं। इसमें केंद्र की ये योजना के अंतर्गत प्रदेश में इस वित्तीय वर्ष में 1000 कृषक उत्पादक संगठनों एफपीओ, ठीक है, एफपीओ का गठन किया जाएगा। कितना? 1000 एफपीओ का गठन किया जाएगा, यानी कि कृषक उत्पादक संगठन, कृषक उत्पादक संगठन का गठन किया जाएगा। कितने? 1000। किस वित्तीय वर्ष में? इसी वित्तीय वर्ष में 2020-21 में। ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है। सरकार की ओर से एफपीओ के प्रत्येक सदस्य को 2000 रुपए तथा प्रत्येक एफपीओ को अधिकतम 15 लाख रुपए तक बराबर मैचिंग इक्विटी ग्रांट प्रदान की जाएगी। प्रत्येक एफपीओ दो करोड़ दो करोड़ रुपए तक क्रेडिट गारंटी फैसिलिटी तक मिल सकती है प्रत्येक एफपीओ को। इसके अलावा इस पैकेज में पशुपालन संबंधी प्रावधानों के अंतर्गत प्रदेश के जो समस्त गौ भैंस वंशीय 290 लाख पशुओं का टीकाकरण कराया जाएगा और उनकी टैगिंग कराई जाएगी। इसके लिए केंद्र सरकार को प्रदेश से 301 करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का प्रस्ताव भिजवाया गया था। प्रदेश ने ये प्रस्ताव भेजा था, जिसमें से भारत ने 48 करोड़ बयालीस लाख रुपए की राशि प्रथम चरण के लिए जारी कर दी है। प्रदेश के 70 लाख पशुओं की टैगिंग की भी जा चुकी है। ठीक है, तो इतना आपको याद रखना पड़ेगा। दो तीन और इसमें चीजें रही हैं कैबिनेट में जो डिसीजन लिए गए हैं उसके हिसाब से उद्यान की जो खाद्य प्रसंस्करण योजना है उसके अंतर्गत उद्यान की फसलों को बढ़ावा दिए जाने के साथ साथ सप्लाई चेन, विपणन लिंकेज, पैक हाउस, सोर्टिंग एवं grading unit, cold chain, primary processing centre, ripening chamber आदि के लिए 2 करोड़ रुपए तक की ऋण गारंटी सरकार द्वारा दी जाएगी तथा 3% ब्याज अनुदान दिया जाएगा, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया। इस पैकेज के अंतर्गत किसानों को फसल ऋण के लिए जिला सहकारी बैंक को नाबार्ड के द्वारा स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी प्रदान की जा रही है, जिसके अंतर्गत अपेक्स बैंक द्वारा नाबार्ड को 3000 करोड़ रुपए का प्रस्ताव भिजवाया गया था। इसमें से 2000 करोड़ रुपए प्रदेश के लिए स्वीकृत कर भी दिए गए हैं, ठीक है, और ये बैंक को प्राप्त भी हो गए, ठीक है। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट current affair आपका होगा।
किसानों की जो क्रेडिट कार्ड योजना है उसके अंतर्गत प्रधानमंत्री किसान योजना में प्रदेश के नौ लाख सत्तासी हजार किसानों को बैंकों के माध्यम से किसान क्रेडिट कार्ड जारी किए जाने हैं। कितने? नौ लाख सत्तासी हजार। इनमें से नौ लाख तीन हजार किसानों को कार्ड जारी किए जा चुके हैं। बाकी बचते हैं तिरसठ हजार पांच सौ छब्बीस जो किसान हैं उनको, जिनको केसीसी जारी करने की कार्रवाई की जानी है। केसीसी यानी कि किसान क्रेडिट कार्ड। इसके लिए भारत सरकार द्वारा तीन सौ चौंतीस दशमलव सात एक करोड़ रुपए की लिमिट राशि स्वीकृत की गई है। इसके साथ ही प्रदेश के दो लाख अड़सठ हजार दुग्ध उत्पादकों को भी किसान क्रेडिट कार्ड दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये पूरा डेटा आपको याद रखना है गाइस। तो गाइस ये पूरा था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा है लाइक करिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, शेयर करिए, एग्जाम की तैयारी करिए। All the best, thank you very much.